शाहरुख खान जो कि बॉलीवुड के सबसे बड़े सुपरस्टार माने जाते हैं। शाहरुख खान की कई सारी फ़िल्में हैं जो कि बॉक्स ऑफ़िस पे ब्लॉकबस्टर गई हैं, लेकिन शाहरुख खान का पिछला कुछ साल बॉक्स ऑफ़िस पे अच्छा नहीं गया है। पिछले तीन या चार सालों से इनकी कोई भी फ़िल्म नहीं आई है, लेकिन अब शाहरुख खान की लगातार फ़िल्में आने वाली है। 2023 से शाहरुख खान बॉक्स ऑफ़िस पे वापसी कर देंगे और इस साल भी उनकी एक फ़िल्म आने वाली है। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे five upcoming movies of of Shahrukh Khan, यानी कि शाहरुख खान के आने वाली पाँच बड़ी मूवियों के बारे में जिसमें आप शाहरुख खान को देखेंगे। तो एंड तक देखिए वीडियो को और और चैनल को सब्सक्राइब कर ले अभी वीडियो के नीचे से। तो शाहरुख खान के आने वाली पाँच बड़ी अपकमिंग मूवीज़ की बात करें तो पाँचवें नंबर पे जो मूवीज़ है जो कि बहुत ही जल्द रिलीज़ होगा वो है ब्रह्मास्त्र। ब्रह्मास्त्र जो कि है तो रणबीर कपूर और आलिया भट्ट की मूवी, लेकिन इसमें हमें शाहरुख खान भी दिखाई देंगे। शाहरुख खान का इसमें कैमियो होगा। शाहरुख खान ने अपने कैमियो को शूट करने के लिए पंद्रह दिन लगाए थे। इसका मतलब इस इस मूवी में शाहरुख खान का जो सीन होगा वो अच्छा खासा होगा। तो शाहरुख खान का कैमियो ही होगा, लेकिन इसी साल अगले महीने हमें अक्टूबर के महीने यानी कि इसी महीने में हमें ये देखने को मिलेंगे, शाहरुख खान ब्रह्मास्त्र में हमें दिखाई देंगे। उसके बाद इस लिस्ट में अगले नंबर पे जो मूवी है वो है पठान। पठान मूवी जिसका इंतज़ार शाहरुख खान के फैंस बहुत ही बेसब्री से कर रहे हैं। स्पाई यूनिवर्स की ये मूवी है। यशराज फ़िल्म के, यशराज फ़िल्म ये फ़िल्म मूवी रिलीज़ करने वाले हैं अगले साल जनवरी के महीने में। जी हाँ दोस्तों, जनवरी के महीने में ये मूवी रिलीज़ हो जाएगी तेईस जनवरी को। दीपिका पादुकोण, जॉन अब्राहम जैसे बड़े बड़े एक्टर इस मूवी में आपको दिखाई देंगे और पठान का इंतज़ार पूरा इंडिया कर रहा है। उसके बाद इस लिस्ट में अगले नंबर पे जो मूवी है वो है जवान। जवान जो कि बॉक्स ऑफ़िस पे बहुत ही ज़्यादा जवान हो सकती है क्योंकि ये शाहरुख खान की काफ़ी बड़ी मूवी मानी जा रही है। इस मूवी में हमें साउथ के एक्टर्स भी दिखाई देंगे जैसे कि विजय सेनापति, विजय सेतुपति और साथ ही साथ और भी कई सारे हैं खिलाड़ी। साउथ की एक एक्ट्रेस भी है इस मूवी में। तो इस मूवी को रिलीज़ होने में तो अभी टाइम है, ये शायद जून में रिलीज़ होगा शाहरुख खान का ये जवान। अगले नंबर पे जिस मूवी का नाम आता है हमारी लिस्ट में वो है डुंकी। डुंकी का इंतज़ार बहुत सारे फैंस कर रहे हैं क्योंकि ये शाहरुख खान की एक बहुत ही बेहतरीन फ़िल्म मानी जा रही है। अटली के साथ ये मूवी बना रहे हैं जो कि बॉक्स ऑफ़िस पे पी के थ्री इडियट और संजू जैसी मूवी बना चुके हैं। तो शाहरुख खान की डुंकी का इंतज़ार तो शाहरुख खान के फैंस बहुत ही बेसब्री से कर रहे हैं और ये शाहरुख खान की एक बड़ी फ़िल्म, एक आइकोनिक फ़िल्म हो सकती है। और उसके बाद इस लिस्ट में आखिरी नंबर पे जो मूवी है जो कि इनकी सबसे बड़ी मूवी हो सकती है वो है Pathaan plus tiger. Pathaan plus tiger यानी कि स्पाई यूनिवर्स के दो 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 कैरेक्टर सलमान खान के टाइगर और इनकी जो पठान मूवी आने वाली है, उसमें के ये दो खिलाड़ी हमें एक मूवी में दिखाई देंगे, यानी कि पठान और टाइगर एक साथ हमें दिखाई दे सकते हैं बॉक्स ऑफिस पे। इसकी अनाउंसमेंट तो शायद सलमान खान ने बहुत पहले ही कर दी थी। ये मूवी आने में अभी टाइम है, मेरे हिसाब से 2024 या 2025 तक ये मूवी रिलीज हो जानी चाहिए। बाकी शाहरुख खान की और जो मूवीज़ हैं वो 2023 में ही आएंगे, यानी कि जो पठान है वो भी 2023 में, डंकी है वो भी 2023 में और जवान भी। पठान प्लस टाइगर वाला मूवी 2024 या फिर 2025 में भी हो सकता है शेड्यूल के हिसाब से। तो ये थी शाहरुख खान के आने वाली फाइव अपकमिंग मूवीज़ जो कि हमने आपको बताया। सलमान खान की आने वाली पांच अपकमिंग मूवीज़ आपको देखनी है, अभी स्क्रीन पे क्लिक करके देख लीजिए। साथ ही आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि अगली अगली वीडियो आप किस एक्टर के ऊपर देखना चाहते हैं, तो अभी कमेंट करें उस एक्टर का नाम, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी फैमिली का हिस्सा बने।